जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो किसी और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with doctor Arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले और रिसेंट हर वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस आपको इन्फॉर्मेटिव लगते हैं, तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके। और पेट्रॉन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ, जो है W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और दोस्तों, एक और तरीके से आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, वो है इसकी मेंबरशिप लेकर के। अच्छा, इसकी मेंबरशिप का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूँ, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल के मेंबर बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफर को शुरू करते हैं। दंगों से चुनाव में किसको फायदा होता है, ये बात भारत के तकरीबन सभी लोग जानते हैं। मणिपुर में दो कम्युनिटीज के नाम पर, तो haryana में मजहब के नाम पर दंगे किसने प्लान करे हैं, ये सब अब सबके सामने मौजूद है ही। दोनों स्टेट्स में यानी मणिपुर और haryana में इंटेलिजेंस का फेलियर है या फिर सब कुछ जान करके भी अनजान बनी रही ये दोनों सरकारें। इस सवाल का जवाब बेहद अहम है। सेंसिटिविटी के बावजूद Mewat में जुलूस निकालने की इजाजत क्यों दी गई और लगातार क्यों भड़काया गया दूसरी कम्युनिटीज के लोगों को? इन सवालों के जवाब बेहद आसान हैं। अब सब साफ दिख रहा है कि दंगों का टूल किट टॉमी मीडिया को थमा दिया गया है। सब नफरत के सप्लायर्स अपने काम पर लग गए हैं। इलेक्शन तक क्या हालात होंगे इसका अंदाजा आप लोग खुद लगा सकते हैं। मीडिया मुल्क के लिए बहुत बड़ा खतरा बन चुका है। डेमोक्रेसी का ये सो कॉल्ड चौथा खंबा नफरत के कारोबार की बैसाखी बन गया है। दिन रात नफरत और डिवीजन का एक तरफा ब्रॉडकास्ट मुल्क की आवाम को अकल का अंधा बना रहा है। अब जिस तरह से परमानेंट इलाज की बात सरेआम टीवी से हो रही है, ये नाज़ी दौर के फाइनल सॉल्यूशन की याद दिलाता है।
मेवात के जख्म गहरे हैं, उस पर मरहम लगाने वाले महात्मा गांधी कब के जा चुके। नए भारत में जहर के कारोबार की शुरुआत आईटी सेल से हुई थी। इधर टॉमी मीडिया ने सत्ता की दलाली से शुरुआत करी। इस मीडिया में बैठे स्टार गोदी एंकरों में सत्ता की बेसिर पैर की बातों का सपोर्ट करने की होड़ मची हुई है। वो पार्टी के फ्रिंज एलिमेंट से भी आगे निकल चुके हैं और जल्द ही आईटी सेल से कंपटीशन करते हुए उनको भी पीछे छोड़ देंगे। अब टॉमी उस गुमनाम फर्जी अकाउंट की तरह बिहेव कर रहा है जो दिन भर जहर उगलता है और बड़े से बड़े शख्स को गाली बक देता है। इस नफरती दलाली के कंपटीशन का नतीजा है दिन रात जहर उगलना और लगातार जहर ब्रॉडकास्ट करना। ऐसे वक्त जब दंगा हो रहा होता है, टीवी चैनल्स बेहद भड़काऊ हेडिंग के साथ उकसाने वाले प्रोग्राम्स चलाते हैं। भीड़ की तरफ से किसी को भी पीट कर मार देना, खुद ही इंसाफ कर देने की सनक का नतीजा चेतन सिंह जैसे कांस्टेबल के तौर पर मुल्क के सामने मौजूद है। टॉमी मीडिया के इंटेलेक्चुअल टेररिस्ट पूरे मुल्क को बारूद के ढेर में तब्दील कर रहे हैं। जिन्हें भारत को बचाने की फिक्र है, उन्हें पहले मीडिया नाम की इस महामारी का इलाज करने के बारे में सोचना चाहिए। मौत का कुआँ कई सालों से काफी मशहूर तमाशा कर रहा है भारत में। आजकल सड़कों, गली मोहल्ले में भी ये तमाशे नजर आते रहते हैं। बड़े लगाव से खेला जाता है, देखा जाता है, नफरत का मेला लगता है और खेल शुरू। इस कुएं से अब कोई बचकर वापस नहीं आता। जिंदा को मार देते हैं कुछ मरे हुए लोग। जिस देश के चैनल दिन रात हिंदू मुसलमान का राग अलापते हों, जहां के अखबार रोज मंदिर मस्जिद पर एडिटोरियल्स लिखते हों, जहां के मंत्री गोली मारो सालों को जैसे नारे लगवाते हों, वो देश ज़ॉम्बीज तो पैदा करेगा ही। जरा से सियासी फायदे के लिए ये सिस्टम हर दिन नए नए ज़ॉम्बीज तैयार कर रहा है। अब ज़ॉम्बीज का मेला मेवात में लगा हुआ है। मेवात दिल्ली गुड़गांव से आगे का एक इलाका है। वहां मेव मुसलमान रहते हैं। अपनी जेनियोलॉजी यानी एंसेस्ट्री प्रभु राम से जुड़ी बताते हैं, लेकिन 1947 में वो भी दंगों के शिकार थे। भरतपुर और अलवर के राजवाड़ों से आए दंगाई उन्हें पाकिस्तान जाने का अल्टीमेटम दे चुके थे।
दोस्तों, मेव धर्म से मुसलमान थे और जात से खुद को राजपूत बताते हैं। वो मुहर्रम, ईद और जन्माष्टमी एक साथ मनाते हैं। दिवाली पर दिए भी जलाते हैं। अपने बच्चों के नाम राम और दिलीप जैसे भी रखते हैं। शादी में निकाह पढ़ने के अलावा सारे रिवाज हिंदुओं जैसे ही हैं, लेकिन वो अलवर और भरतपुर रियासत की नजर में उनकी पहचान एक जरायम पेशा कम्युनिटी की रही है। 1920 के दशक में मेवात नई हलचल से गुजर रहा था। एक तरफ स्वामी श्रद्धानंद का शुद्धि आंदोलन था, जो कि शुरू हुआ था वेस्टर्न यूनाइटेड प्रोविंसेस के मालिकाना मुसलमान राजपूतों को फिर से हिंदू बनाने से, लेकिन भरतपुर रियासत की शय पर उसने धीरे धीरे राजपूताना में भी पैर पसारने शुरू कर दिए थे। दूसरी तरफ थी तबलीगी जमात। पश्चिमी उत्तर प्रदेश यानी वेस्ट यूपी के बड़े जमींदार घराने के वारिस मौलाना शाह इलियास ने अपनी सारी प्रॉपर्टी बेचकर मेवात में सौ मदरसे कायम करे, ताकि बेदीन हो चुके मेवों को दीन के रास्ते पर लाया जा सके। 1930 के दशक में मेव अलवर रियासत के साथ सींग फंसा बैठे। उस वक्त जय सिंह अलवर के महाराजा हुआ करते थे। वो मेयो कॉलेज से पढ़े थे, आला दर्जे की अंग्रेजी बोलते थे, ऐशो आराम की जिंदगी बसर करते थे। उनका हिंदू धर्म की तरफ झुकाव था। उन्होंने खुद को राज ऋषि और धर्म प्रभाकर जैसी उपाधियों से नवाजा था। उन्नीस सौ उनतीस में उनकी ताजपोशी की रजत जयंती थी। बड़ा कार्यक्रम हुआ, बड़ा प्रोग्राम हुआ। खजाना खाली हो गया तो लगान चार गुना बढ़ा दिया गया। मेवों ने विरोध किया और लगान देना बंद कर दिया। गोविंदगढ़ में महाराजा की मनमानी के खिलाफ प्रोटेस्ट हुआ। रियासत के सैनिकों ने गोलियां चलाई, सौ से ज्यादा मेव मारे गए। इस पूरे कांड को, जो कि एक किसान विद्रोह था, बाद में रियासत ने इसे हिंदू मुसलमान का रंग दे दिया। धर्म की बढ़ती खाई और तबलीगी जमात के एक्टिविज्म के चलते मेवों का नए सिरे से इस्लामाइजेशन शुरू हुआ। फिर आया उन्नीस सौ सैंतालीस यानी 1947 का दौर। नारायण भास्कर खरे अलवर के उस वक्त के प्रधानमंत्री थे, के एम मुंशी के शागिर्द, हिंदू महासभा के बेहद करीबी थे। उन्होंने बंटवारे की आग में अलवर और भरतपुर की फौज मेवों के खिलाफ उतार दी। अकेले भरतपुर में ऑफिशियल आंकड़ों के मुताबिक तीस हजार मेव मारे गए। अलवर में कितने मरे इसकी गिनती नहीं हुई। एक लाख से ज्यादा लोग डिस्प्लेस होकर गुड़गांव में रहने को मजबूर हुए।
खरे ने मुंशी को लिखी चिट्ठी में लिखा कि उन्होंने मेव समस्या का परमानेंट हल खोज लिया है। दिसंबर 1947 नौ आखली से हताश होकर लौटे गांधी जी ने मेवात का दौरा किया। गांधी जी घासेड़ा गए, जहां उन्होंने मेवों को समझाया कि वो अपने बाप दादाओं की जमीन छोड़कर पाकिस्तान ना जाएं। मेव इस जमीन पर बारहवीं सदी से आबाद थे, लेकिन इसके डेढ़ महीने बाद गांधी जी की हत्या कर दी गई। मेवात में औरतें आज भी गाती हैं, भरोसा उठ गया मेवन का, गोली लगी है गांधी की छाती बीच। उस दिन से आज तक मेवों के इस टूटे हुए भरोसे को किसी ने जोड़ने की कोशिश नहीं करी। रंगनाथ मिश्र कमेटी की रिपोर्ट ने मेवात के मुसलमानों को देश में सबसे पिछड़ी माइनॉरिटी की आबादी करार दिया है। बेसिकली ये पशुपालक कम्युनिटी लगातार परसिक्यूशन का शिकार हुई है। पहलू खान, रकबर, वारिस और हाल में नासिर और जुनेद। खैर, मेवात फिर से कम्युनल सियासत की लेबोरेटरी बन चुका है। पहले मॉब लिंचिंग और अब दंगों का एक्सपेरिमेंट। मेवात के घसेड़ा गांव के मैदान में कोई पचास हजार मेव मुसलमानों को गांधी ने कहा था कि मत जाओ, तुम तो हिंदुस्तान की रीढ़ की हड्डी हो, मत जाओ। गांधी की पुकार सुनकर जाते हुए मेव रुक गए थे। खबर रेडियो पर सुनकर बहुत सारे लोग आधे रास्ते से लौट आए थे, लेकिन मेवात से लौटने के चालीसवें दिन गांधी की हत्या कर दी गई। कातिल एक हिंदू था। गांधी की अंतिम यात्रा में मेवात से बड़ी तादाद में मुसलमान आए। आज उनकी पीढ़ियां हिंदुस्तान की मिट्टी में अपना खून मिला रही हैं। क्या कहा जाए गांधी के कातिल अब सत्ता में जो हैं, भारत की रीढ़ की हड्डी को निकाल फेंकने को आमादा हैं। 2024 के चुनाव की तैयारी की तलवार मेव पर लटक रही है। वो सोच रहे होंगे कि गांधी की पुकार सुनकर भारत पर भरोसा कर कोई गलती तो नहीं कर दी। जंग कुरुक्षेत्र की जमीन पर लौट आई है। इंसाफ की तरफ कौन है ये तय haryana की नई पीढ़ी को करना है। उनकी मर्जी है कि चंद नफरत के नशेड़ियों को सुने या घसेड़ा गांव के उस स्कूल के मैदान पर जहां गांधी ने कदम रखे थे उसकी घास की सरसराहट को सुने। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे नए सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज।
दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए आप हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें, ताकि आपको हमारे आने वाले और रीसेंट वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारे ये वीडियोस इंफॉर्मेटिव लगते हैं, आपको हमारा काम पसंद आता है, तो आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं इसके पेट्रॉन बन करके। पेट्रॉन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल रही हूं, जिस पर क्लिक करके आप पेट्रॉन बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और एक और तरीके से आप अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं, वो है इसकी मेंबरशिप लेकर के। मेंबरशिप का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जिस पर क्लिक करके आप अपने इस चैनल के मेंबर बन करके अपने इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you, मिलते हैं अगले वीडियो में।